आपको पता ही है Bihar है, ये लड़की को हमेशा दबा के रखा जाता है, घर से निकलने नहीं मिलता। इस कंडीशन में हम लोग रोड पे हम लोग को सरकार छोड़ दिया है।
हमें तो लगता है कि हमारी सरकार ही खराब है, जो हम लोग को पास करा करके सब कुछ आश्वासन देते हुए और फिर हम लोग को परेशानी झेलना पड़ रहा है सर, बार बार धरना पर आना पड़ रहा है।
थोड़ा बीच में जो खाली खाली जगह है भैया, सब लोग आप थोड़ा दूरी दूरी में बैठ जाइए, क्योंकि पेंडेमिक में आप लोग सर थोड़ा सा जगह लेके बैठ जाइए।
नीतीश कुमार वो या जो हो शिक्षा मंत्री जो भी हो, इन लोग का सोच गिरा हुआ है सर।
लोग यही उम्मीद करेंगे कि हम लोग का बात सुने और आगे तक हम लोग का बात अच्छे तरीके से रखें, ताकि हम लोग रोड पे भटके नहीं फिर से।
नमस्कार, the India top देख रहे हैं आप और मेरा नाम शशांक पांडे है।
26 जून का आंदोलन हो या जुलाई का आंदोलन हो, जुलाई में तो हमें आश्वासन भी दे दिया गया था कि आप जाइए, आपका दिवाली तो आपने लेके
एसटीटी अभ्यर्थी लगातार अपनी मांगों को लेकर सड़कों पर बैठ रहे हैं। ऐसे में STET Qualified अभ्यर्थी आज गर्दनीबाग के धरना स्थल पर बैठे हुए हैं अपनी मांगों को लेकर। कुछ महिला अभ्यर्थी भी हैं, वो भी लगातार आ रही हैं, धरना स्थल पर बैठ रही हैं अपनी मांगों को लेकर।
पर दिवाली तो गया सर, अब होली आने वाला है और यही हाल हुआ तो जॉब तो भूल जाओ, हम लोग का कुछ नहीं, सर्टिफिकेट भी नहीं मिलने वाला है।
आप लोग लगातार आती हैं, धरना स्थल पर बैठती हैं और फिर अगले दिन चली जाती हैं, फिर आती हैं।
तो आप जितने मेरे Bihar के STET Qualified भाई हो,
क्या लगता है कि आप लोग के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है?
बिल्कुल सर, हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है।
चाहे वो मेरिट में हो चाहे नॉन मेरिट में हो, क्योंकि सरकार ने 26 जून को ही बोल दिया था कि अब मेरिट और नॉन मेरिट कुछ नहीं है, सब एक ही लाइन में है।
हमें इतने दूर से आना पड़ता है, एक तो ठंड का मौसम है, फिर भी हम घर से परमिशन लेके, और हमारे घर वाले भी बहुत सपोर्टिव है जो हमें यहाँ भेजते हैं, क्योंकि उन्हें एक उम्मीद है कि हमारी नौकरी लगेगी।
तो जितने हमारे स्टेट में भाई हैं, चाहे वो मेरिट में हो चाहे नॉन मेरिट में हो, अब एक मंच पे आते हैं, वरना सर बहुत देर हो जाएगी।
लेकिन जो हमारी सरकार है वो हमें चाहती नहीं कि हमें नौकरी दे। और इतने एक साल हो गए हमारे रिजल्ट को पब्लिश हुए हुए, लेकिन अभी तक हमें सर्टिफिकेट इशू नहीं कर रही है।
सरकार कोई ऐसा कदम उठा देगी जो हमारे और आपके भविष्य के लिए बहुत सही नहीं होगा।
आखिर ऐसी क्या प्रॉब्लम है जो हमें सर्टिफिकेट नहीं दिया जा रहा है? हमारी सरकार से इतनी मांग है कि हमारी सर्टिफिकेट हमें जल्द से जल्द इशू करके और हम जितने भी क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं सबकी ज्वाइनिंग सुनिश्चित करें।
आज अगर आप घर पे बैठे हुए हैं तो गलत होगा सर। आप घर में मीडिया से सपोर्ट, ट्विटर से सपोर्ट कर रहे हो, अच्छी बात है।
घर से उतना सपोर्ट मिलता है जितना लड़कों को सपोर्ट आमतौर पे देखा जाता है कि जितना लड़कों को सपोर्ट मिलता है कहीं जाने के लिए, वहाँ उतना लड़कियों को नहीं मिल पाता है।
हमारे साथ भी तो एक मंच पे आओ सर, क्योंकि अब हमें मजबूत होने की जरूरत है। ये आंदोलन मैं उन सभी दोस्तों से भी बोलना चाहता हूँ, सरकार से बोलना चाहता हूँ कि अब ये आंदोलन रुकने वाला नहीं है।
और आप लोग को उतना सपोर्ट मिलता है कि आप लोग बार बार पटना आती हैं, दूर दराज इलाके से बार बार पटना आती हैं, फिर यहाँ तक आंदोलन करती हैं, फिर शाम को जाती हैं, दिन ढलने के बाद जाती हैं।
ये आंदोलन निरंतर चलेगा और ये आंदोलन तभी रुकेगा जब हमें सर्टिफिकेट मिल
इतना सपोर्ट मिलता है घर वालों को?
जी सर, बिल्कुल मिलता है, क्योंकि हमारे घर वाले हमें इसलिए पढ़ाए हैं कि हम एक अच्छी सी नौकरी कर सकें, और उनको उम्मीद है कि हमें नौकरी मिलेगी, और एक सरकारी नौकरी के लिए ही हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, और हमारे घर वाले भी हमारे साथ मेहनत कर रहे हैं, ताकि इतना होते हुए भी वो हमें भेजते हैं कि सर मतलब तब फिर भी सरकार हमारी बात नहीं सुन रही है, तो अब हम क्या कर सकते हैं।
जाएगी। हम लोग अब लिखित आंदोलन का परमिशन लेकर ही बैठेंगे और जरूरत पड़ा तो हम लोग पटना के रोड पे भी निकलेंगे, क्योंकि हमारी मजबूरी है इस कोरोना में जो कि सबसे बड़ा पेंडेमिक है, उसमें हम अगर बैठे हुए हैं तो ये हम सरकार को भी समझना चाहिए कि हमारे सामने कोरोना से भी विकट परिस्थिति है, तब हम यहाँ आके बैठे हुए हैं।
बस अब यही करना पड़ेगा जो सरकार हमारी मांग माने।
इस कोरोना काल में आप लोग अपने घर से आई हैं, आप एक छोटे बच्ची को भी लेकर आई हैं, डर तो लगता होगा और घर से परमिशन मिलता है आपको?
तो मैं सरकार से भी अनुरोध करना चाहता हूँ कि वो हमारी बातों को सुने, पर सरकार हमारी बातों को तब सुनेगी जब हमारा संख्या हजारों में होगा।
बिल्कुल सर, हम लोग पढ़ाई ही किए हैं इसलिए कि नौकरी के लिए सर। हम लोग का तो घर से परमिशन मिलता ही है, डर भी लगता है कि बच्चे को लेकर के हम लोग सर आ रहे हैं, लेकिन मतलब हम लोग का आना भी तो ज़रूरी है ना सर, क्योंकि हम लोग का अभी एक साल होने को है, अभी तक सर्टिफिकेट निर्गत नहीं किया गया है।
अगर सरकार बोलती है कि 80,000 लड़के हैं, जैसा कि हमने आज तक कभी नहीं बोला कि 80,000 लड़के हैं, जो बात हमें तो नहीं सही लगता है, लेकिन सरकार की बात मान लेते हैं, 80,000 लड़के मान लेते हैं सरकार की, तो उसका कम से कम 8-10% भी अगर आता हमारे आंदोलन में तो हम मान लेते कि 80,000 है।
बस हम लोग का सरकार से बस यही मांग है कि हम लोग को सर जल्द से जल्द सर्टिफिकेट निर्गत किया जाए और ऑल क्वालिफाइड स्टूडेंट जितने भी हैं हम लोग को जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र दिया जाए सर।
भाइयों, 80,000 डेटा हो ही नहीं सकता सरकार का, पर जो भी हो, अब हम बात पूरे सीट की 80,000 ही करेंगे।
आप ऐसे समाज में जन्म ली जहां पर लड़कियों को जल्दी पढ़ाया नहीं जाता है और उस समाज में आपने अपने आप को इस कदर बनाया कि आप टीचर बन सके, और इतना पढ़ने के बाद भी आप स्कूल में नहीं जा रही हैं, यहाँ धरना प्रदर्शन पर बैठ रही हैं।
सरकार के पास पर्याप्त मात्रा में सीट है, वैकेंसी है। अभी हाल ही में
मतलब कैसा लगता है?
बहुत ख़राब लग रहा है सर। हमें तो लगता है कि हमारी सरकार ही ख़राब है, जो हम लोग को पास करा करके सब कुछ आश्वासन देते हुए और फिर हम लोग को परेशानी झेलना पड़ रहा है सर।
थोड़ा बीच में जो खाली खाली जगह है भैया, सब लोग आप थोड़ा दूरी दूरी में बैठ जाइए, क्योंकि पेंडेमिक में आप लोग सर थोड़ा सा जगह लेके बैठ जाइए आप।
बार बार धरना पर आना पड़ रहा है, काफ़ी दूर दूर से हम लोग आ रहे हैं सर।
अभी हाल ही में एसडीजी का रिपोर्ट आया था नीति आयोग का, उसमें Bihar का रैंक सबसे नीचे था और सरकार बोलती है कि हम बहुत विकास किए हैं अपने देश का राज्य में।
हम लोग जहानाबाद से आए हैं। एक लेडीज को दूर से आना कितना कठिन है और घर परिवार को छोड़ करके आना, अपने बच्चों को छोड़ करके आना, बहुत परेशानी फील होती है सर।
नीतीश कुमार कहते हैं कि हम महिलाओं के सम्मान की बात करते हैं, उनको सम्मान करते हैं, उनका सम्मान करते हैं और हम तन की बात होती है।
सभी भाई जो खड़े हैं उनसे निवेदन है कि कृपया अपने स्थान पर बैठ जाए। जो भी मेरे मित्र
लेकिन जब आप लोग यहाँ धरना स्थल पर बैठती हैं तो क्या लगता है कि वाकई में महिला सशक्त है?
नहीं सर, नहीं है।
नहीं सर, हमारे मुख्यमंत्री सर झूठ
कि
सरोज जी,
मूठ का आश्वासन
जब
कृपया आप लोग बैठ जाए
देते हैं
भी हमारी मुख्यमंत्री ये बात बोलते हैं, लेकिन इस बात को फॉलो नहीं करते हैं, क्योंकि आज अगर फॉलो करते हैं तो हम लोग को यहाँ आके धरना प्रदर्शन नहीं करना पड़ता।
और जितने मित्र बैठे हुए हैं थोड़ा अपने अपने बीच में गैप बना लें ताकि कोरोना प्रोटोकॉल फॉलो होता रहे। और सभी मास्क लगा ले भैया,
सर।
और एक
हम लोग का दुर्भाग्य है सर कि हम लोग ऐसे राज्य में हैं, हम लोग मतलब 1 से 10 तक अहर्ता लेकर के सर हम लोग रोड पर बैठे चल रहे हैं सर।
मास्क लगा ले। सभी भाइयों से निवेदन है कि कृपया मास्क लगा ले भाई, आप भी मास्क लगा ले,
मतलब हम लोग का दुर्भाग्य कहिए जो कहिए कि हम लोग ऐसे राज्य में हैं सर, Bihar राज्य में है कि मतलब हम लोग अहर्ता रहते हुए भी बस रोड पर बैठना पड़ रहा है सर।
ये हमारी व्यक्तिगत सुरक्षा के लिए जरूरी है। ये बाइक वाइक दे रहा है लोग।
देखिए सर, हमारी राज्य तो बहुत अच्छी है, ये तो शुरू से हमारी गणतंत्र चला है यहाँ से, लेकिन सर ये हमारी जो सरकार है अभी फ़िलहाल में नीतीश कुमार वो या जो हो शिक्षा मंत्री जो भी हो, इन लोग का सोच गिरा हुआ है सर। इन लोग का सोच को ऊपर उठाना है, काहे कि जो भी है हमारे अपने ही राज्य में हम इतना अच्छा शिक्षा पाए और अपनी सोच से अपनी समाज को ऊंचा स्तर पर उठाना चाहते हैं, तो ये लोग साथ नहीं देते हैं।
कुंदन, आप अपने साथियों को लेकर बैठ जाइए कृपया। जितने भी एसटीटी कैंडिडेट हैं जो इधर उधर भटक रहे हैं उनसे हाथ जोड़ के करबद्ध नम्र निवेदन है कि आप लोग अपना सीट ग्रहण करें
सशक्तिकरण की तो बात बहुत करते हैं, लेकिन उसका फॉलो नहीं करते हैं सर।
और भी अभ्यर्थी हैं लगातार अपनी मांगों को लेकर।
ताकि हम लोग यहाँ पे जिस काम के लिए हैं और सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करते हुए प्लीज।
आप हमेशा आती हैं, गर्दनी बाग में आती हैं, लेकिन एक तरफ Bihar के मुख्यमंत्री कहते हैं कि हम महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, महिला को सशक्त बनाना, महिला को मजबूत बनाते हैं, और वहीं दूसरी तरफ आप उस समाज से बिलोंग करती है जहां पर महिलाओं को पढ़ाया नहीं जाता, और ऐसे समाज में आपने खुद को इस कदर बनाया है कि आप टीचर बन पाए, लेकिन आप बार बार सड़कों पर बैठती हैं, कैसा लगता है?
कृपया आंदोलन को आंदोलन रहने दें, ये धरना प्रदर्शन है, इसे पिकनिक स्पॉट नहीं बनाए। आप सभी से गुजारिश है कि कृपया आए और अपना स्थान ग्रहण करें। संजीत भाई बोले बोले संजीत जी, राहुल रंजन, आप सब लोग कृपया अपना जगह स्थान लें।
सर देखिए, स्टार्टिंग से हम लोग इतने स्ट्रगल कर रहे हैं, डे फर्स्ट से आ रहे हैं, और आपको पता ही है Bihar है ये, लड़की को हमेशा दबा के रखा जाता है, घर से निकलने नहीं मिलता। इस कंडीशन में हम लोग रोड पे हम लोग को सरकार छोड़ दिया है। और वुमेन एम्पावरमेंट का बात करते हैं तो किस टाइप का वुमेन एम्पावरमेंट है, जहाँ पे रोड पे हम लोग आ गए हैं, मरने के कगार पे आ गए हैं, क्योंकि घर में मुंह दिखाने लायक नहीं है, घर से भी ऐसे प्रताड़ित मतलब होता है ना, क्या बोले मम्मी को कि बाहर रह कर भी हम लोग को जॉब नहीं हो पा रहा है, गवर्नमेंट जॉब के लिए इतना स्ट्रगल करना पड़ेगा, तो ये सब उम्मीद नहीं था। और यहाँ पे हम लोग रोड पे आ गए हैं, तो सरकार से हम लोग का विनती है कि हम लोग का बात सुने और जो हम लोग रोड पे आए हैं कम से कम इसका कुछ निदान निकालें, क्योंकि वो अपने ऑफिस में बैठे रहते हैं और ऑफिस में बैठाने के लिए हम ही लोग जिम्मेदार हैं, क्योंकि हम लोग वोट देते हैं और हम लोग का ये राइट है कि अपने हक़ के लिए लड़ें और अपने हक़ के लिए, हाँ, तो हम लोग अपने हक का लड़ाई लड़ रहे हैं।
अपना अपना बैनर हाथ में उठा लें, मीडिया बंधु को फोटो लेना है।
और वो लोग जब ऑफिस में बैठ के हम लोग को ऐसे रोड पे भटकते हुए देख पा रहे हैं, तो उन लोग से यही उम्मीद है कि हम लोग का बात सुने और इतना दिन तक हम लोग को ऐसे भटकाए नहीं बस।
घर से इतना सपोर्ट मिलता है कि बार बार पटना आकर धरना स्थल पर बैठना, धरना देना।
देखिए सर, घर से सपोर्ट क्या, घर से कन्विंस, शादी में प्रॉब्लम, सब चीज़ में प्रॉब्लम, इतना प्रॉब्लम सहते हुए हम लोग रोड पे आए हैं। उसके बाद भी उम्मीद करते हैं कि अब भी कुछ अच्छा हो। इसके लिए सरकार को देखना पड़ेगा सर, क्योंकि घर से जितना भी हम लोग को अलाउ होता ही है, मम्मी सपोर्ट करती है, पापा सपोर्ट करते, तभी तो हम लोग रोड पे आए हैं। उसके बाद अब सरकार जो हम लोग चूज़ करते हैं एक अच्छे इंसान को, सोचते हैं कि अच्छा होगा, अच्छे मतलब रूल करेगा वो, उसका ये कंडीशन है। तो हम लोग यही उम्मीद करेंगे कि हम लोग का बात सुने और आगे तक हम लोग का बात अच्छे तरीके से रखें, ताकि हम लोग रोड पे भटके नहीं फिर से।
चलिए, तो महिला अभ्यर्थी थी, अपनी बातों को रख रही थी, क्योंकि महिला अभ्यर्थी जो है वो अपनी मांगों को लेकर लगातार गर्दनी बाग में आ रही हैं। जो पुरुष अभ्यर्थी हैं उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर आंदोलन कर रही है। लेकिन इनकी एक जो बड़ी समस्या है वो समस्या ये है कि ये महिला है। आज भी हमारे समाज में महिलाओं को उतनी छूट नहीं दी जाती है जितनी छूट पुरुषों को दी जाती है, क्योंकि इनको हर दूर इलाके से पटना आना, गर्दनी बाग में धरना स्थल पर बैठना और फिर शाम ढलते ही अपने यहाँ अपने गांव जाना, ये इनके लिए बड़ी समस्या होती है। और उसी समस्या को ये फेस करते हुए आती हैं और गर्दनी बाग के धरना स्थल पर अपनी मांग को लेकर बैठती हैं। अब देखना ये होगा कि इनकी जो मांग है अविलंब इनकी ज्वाइनिंग ऑल क्वालिफाइड की और सर्टिफिकेट कब दी जाती है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और देखते हैं the India top.